हमारे संवाददाता ने पटौदी और गुरुग्राम जो विधानसभा क्षेत्र है वहां पर कैसे किस तरह के इंतजाम किए गए स्ट्रांग रूम के लिए, स्ट्रांग रूम के बाहर उसका जायजा लिया, वो आपको दिखाते हैं।
उन्नीस में हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन होगा, इसका फैसला अगले कुछ घंटों में हो जाएगा, जब चौबीस तारीख को सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू हो जाएगी। इस समय हम गुरुग्राम जिले में हैं और गुरुग्राम जिले के सेक्टर चौदह गर्ल्स कॉलेज में हैं, जहां पर गुरुग्राम की चार विधानसभाओं के स्ट्रांग रूम बनाए गए हैं। यहां के हम आपको सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स दिखाने के लिए लेकर आए हैं और सबसे पहले मैं यहां पर खड़ा हूं पटौदी विधानसभा का जो स्ट्रांग रूम बनाया गया है वहां पर। और यहां की सिक्योरिटी की अगर बात करूं तो थ्री टायर सिक्योरिटी यहां पर रखी गई है। सबसे पहले हरियाणा पुलिस के जवान हैं, उसके बाद इनके दाहिनी तरफ I R B के जवान हैं और अंदर की तरफ जो ये आप बैरिकेटिंग देख रहे हैं उनके अंदर की तरफ एस एस बी के जवान हैं। इस तरह से ये थ्री टायर सिक्योरिटी यहां पर बनाई गई है। और इनके पीछे मैं सामने दिखाऊं तो सील लगा हुआ है जिस दरवाजे पर, वो अंदर इसमें सब EVMs रखी हुई हैं पटौदी विधानसभा की। इसी तरह से यहां पर चार हॉल में अलग अलग विधानसभाओं के जो EVMs हैं वो रखे गए हैं। यहाँ पर फिजिकली सिक्योरिटी तो है ही, उसके साथ साथ सी सी टी वी कैमरास भी यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं। सारी सिक्योरिटी पुख्ता की गई है। लगातार यहाँ पर चौबीस घंटे अलग अलग शिफ्ट में इसी तरह से थ्री टायर सिक्योरिटी की जा रही है, सी सी टी वी से निगरानी की जा रही है, चौबीस घंटे सर्विलांस चल रहा है। यहाँ से ये जो कंट्रोल रूम है चुनाव आयोग का, वहां से सीधे कनेक्टेड है, वहां पर इसकी सारी फीड लाइव जा रही है। और चौबीस तारीख को सुबह आठ बजे से रुझान आने शुरू हो जाएंगे। Khabrain Abhi Tak सबसे पहले आपको दिखाएगा। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि गुड़गांव से कौन आगे चल रहा है, किसकी किस्मत इस बार दिवाली मना रही है और किसका इस बार दिवाला निकल रहा है। तो हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा। कल सुबह आठ बजे से ही रुझान आने शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे Khabrain Abhi Tak पर। मैं सुनील यादव, कैमरा पर्सन जय भगवान के साथ, Khabrain Abhi Tak, गुरुग्राम। विपक्ष लगातार आरोप लगाता है कि EVMs में गड़बड़ की जाती है, लेकिन सिक्योरिटी कैसी होती है स्ट्रांग रूम की जब चुनाव हो जाते हैं उसके बाद जहां पर EVM रखी जाती है। मैं आपको सिक्योरिटी दिखाने के लिए आज लेकर आया हूं। यहां पर ये सोहना विधानसभा का स्ट्रांग रूम यहां पर बनाया गया है और थ्री टायर यहां पर सिक्योरिटी रखी गई है। सामने हरियाणा पुलिस के जवान खड़े हैं दो, उनके साइड में देखिए एक स्क्रीन लगी है जिसपे सी सी टी वी कैमराज की फुटेज चल रही है। और ये सी सी टी वी कैमरा केवल यहीं तक सीमित नहीं है इनकी फुटेज, बल्कि चुनाव आयोग तक इनकी लाइव स्ट्रीमिंग जा रही है। इनके अलावा अंदर आपको दिखाई देंगे जो सिक्योरिटी जवान खड़े हैं वो I R B से हैं और उनके अंदर जो स्ट्रांग रूम बनाया गया है, बैरिकेटिंग की हुई है, उनके अंदर वहां पर एस एस बी के जवान खड़े हैं। उनके रहते हुए अंदर किसी को भी जाने की अनुमति नहीं है, क्योंकि उन स्ट्रांग रूम पर सील लगाई गई है वहां पर और उनको कल सभी पॉलिटिक पॉलिटिकल पार्टी के जो एजेंट्स हैं उनके सामने ही उनको ओपन किया जाएगा और सुबह आठ बजे से ही रुझान आने शुरू हो जाएंगे। उसके बाद तय हो जाएगा कि हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन होगा। जो रुझान आने शुरू होंगे, सबसे पहले Khabrain Abhi Tak आपको दिखाएगा कि कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है। तो हमारे लिए हमारे साथ आप कल सुबह से ही जुड़ जाइएगा सबसे तेज नतीजे पाने के लिए। कैमरा पर्सन जय भगवान के साथ सुनील यादव, Khabrain Abhi Tak, गुरुग्राम।